नमस्ते तो आज डाइबिडिस रिवर्सल की एक केस है जिसको हम लोगों ने ठीक किया था उसके बारे में देखेंगे तो यह जो पेशेंट है इन्हें अपने अलोपेटी की दवाईया जो है वो पूरी करिके से बंद करनी थी और यह जो कंप्लेंट्स वो फेस कर रहे थे इस ब्रांच में आये थे हमारे डॉक्टर आनूजा और डॉक्टर सलोनी मैडम के पास में तो हमारा जो डाइबिडिस रिवर्सल का प्रोग्राम है वो प्रोग्राम हमने चालू कर दिया जिसके अंदर पंचकर्म, डाइट, एक्सरसाइग, योगा, स्ट्रेस मेनेजमेंट ये सारा कुछ होता है, तो ये शुरू कर देने के बाद में इनिशियल उनका जो वजन था, वो 72 था, 90 डेस के बाद में एक 10-11 किलो वजन घट गया और वो 61 पर आ गया, 6 मेने के बाद में वो 57 पर आ गया, जो हाया BMI था वो अब नॉर्मल में आ गया है, ब्लड प्रेशर के HBOC तो HBOC भी नॉर्मल आ गया है, एलोपेती की दवाईया भी यहां पर बंद हो गई है, जो 220-230 शुगर रहा करती थी, वो 100-150 के रेज़ में आ गई है, ये डाइट है, इस तरीके का डाइट कुछ पेशेंट ने फॉलो किया था, हमें फोटो भी बेजा था, क्योंकि हम पेशेंट के डाइट के फोटो जरूर मॉनिटर करते हैं, ताकि हम अच्छी तरीके से गाइड कर पाए कि जो खाना वो खा रहे है, वो बैलेंस तरीके का डाइबेडिस रिवर्स करने वाला है या नहीं है, एक्सरसाइस का फोटो ये सब कुछ पेशेंट हमें भेशते हैं और ये GTT का रिपोर्ट है, जो GTT का रिपोर्ट है, वो यहाँ पर नेगेटिव आया है, ये नेगेटिव आना इसका मतलब है कि शरीर के अंदर वो सिस्टम डेवलप हो चुकी है, जो शुगर को अच्छी तरीके से डाइजेस्ट करती है, पहले शुगर की गोलिया खा रह तो ये होता है डाइबिटिज रिपोर्ट है, जिसमें एक डाइबिटिज पेशेंट बीटाओ डाइबिटिज हो जाता है, बीना डाइबिटिज की दवाईयों के वो आगे का जीवन अपना वेजित करने लगता है, तो ये हमारे डाक्टर से उस पेशेंट के साथ ने जो पेशेंट के बारे में बताओ तो मैं ये बह सकता हो कि उनकी जो अलोपेथी दवाईया बंद करने की इच्छा से जो आये थे, वो इच्छा हमारे डाक्टर ने पूरे दरीके से यहां पर पूरे करती है, शुगर भी कंट्रों में आ गई, एसीडिटी, विकनेस वगरे ये ट्रिट्मेंट कर रहे हैं, तो आपको भी ऐसा कुछ तकलीश है, आपको डायाबिटीस है, तो आप इनके पाल जलू लाईएगा, यह आपको उसका सलूशन प्रोवाइड करेंगे और डायाबिटीस को पुरी तरीके से रिवर्स करनेंगे, दन्यवान को